नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। कांटों के बदले फूल क्या दोगे, आंसू के बदले खुशी क्या दोगे? हम चाहते हैं आपसे उम्र भर का साथ, हमारे इस सवाल का जवाब क्या दोगे? जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज इनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए शुरू करते हैं। सुंदरता की तलाश में चाहे हम सारी दुनिया के चक्कर लगा आए, पर अगर वो हमारे अंदर नहीं है तो कहीं नहीं मिलेगी। जीत हासिल करनी है तो काबिलियत बढ़ाओ, किस्मत की रोटी तो कुत्तों को भी नसीब होती है। आपको अपने बलबूते पर सब कुछ करना है, ना कि किसी के सहारे। इसीलिए अभी से अपने काम पर लग जाओ। बहुत से गुणों के होने के बावजूद भी सिर्फ एक दोष सब कुछ नष्ट कर सकता है। पानी में गिरने से किसी की जान नहीं जाती, जान तभी जाती है जब तैरना नहीं आता। परिस्थितियां कभी समस्या नहीं बनती, समस्या तभी बनती है जब हमें परिस्थितियों से निपटना नहीं आता। हर किसी की अपनी अपनी ताकत और अपनी अपनी कमजोरी होती है। मछली जंगल में नहीं दौड़ सकती और शेर पानी में जाकर वहां का राजा नहीं बन सकता। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली जो रंग बन रहा है वो आज आपके लिए पिंक यानी कि गुलाबी रहेगा और जो भाग्यशाली अंक है यानी कि लकी नंबर वो आपके लिए जो नंबर छः रहेगा। आज सितारे आपके बारे में कहते हैं कि दूसरों द्वारा आप पर लगाई हुई पाबंदियों से बाहर निकलने की आपकी कोशिश काफ़ी हद तक सफल रह सकती है, जो थोड़े बहुत विवाद का कारण भी हो सकती है। लेकिन आप अपने निश्चय पर अटल रहने की वजह से परिस्थितियों का असर आप पर नहीं होगा। नई प्रॉपर्टी खरीदने में या नए घर में शिफ्ट होने में ज़रूरत से ज़्यादा देर लग सकती है। हो सकता है कि तीन चार महीने और ज़्यादा लग जाए, लेकिन आपको ज़्यादा जल्दी नहीं करनी है। आपको जो है सब कुछ ठीक ठाक जो लगेगा अगर आप थोड़ा सब्र रखते हैं, कंटेंटमेंट आप में होनी चाहिए। तो आपको सब्र रखिएगा, धैर्य रखिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। इसी के साथ ही सितारे कहते हैं कि आप जीवन को पॉजिटिव नज़रिए से समझने की आज कोशिश कर रहे हैं, जो कि एक बेहतरीन चीज़ है, उपलब्धि है। धर्म और आध्यात्मिकता के प्रति आपका विश्वास आपके अंदर शांति और पॉजिटिव ऊर्जा का संचार करेगा। आज माँ भगवती की आप पर विशेष कृपा जो है वो बनी रहेगी। दुर्गा स्तुति का पाठ करना मत भूलिएगा। किसी नज़दीकी रिश्तेदार या फिर मित्र से मतभेद आप में से कुछ लोगों का हो सकता है, इसलिए दूसरों के मामलों में हस्तक्षेप ना करें। आज हो सके तो अगर आपके घर में कोई घड़ी रुकी हुई है जो कि वास्तु दोष का कारण बन रही है, तो आपको रुकी हुई घड़ी को ठीक करवा लेना चाहिए। अगर वो ठीक नहीं हो रही तो आप उनको बाहर निकाल दें और उसकी जगह नई घड़ी लगाइएगा। इससे बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं।
साथ में आज बिन मांगे किसी की सलाह मत दीजिएगा। स्टूडेंट्स लोग जो हैं पढ़ाई में ध्यान ना देकर घूमने फिरने में अपना समय फिजूल कर सकते हैं, इसलिए पेरेंट्स को जो है थोड़ी जो है बच्चों पर स्ट्रिक्टनेस रखनी होगी। भूतकाल में से जुड़ी किसी परिस्थिति का गिल्ट आपको सता सकता है। भूतकाल को हम बदल तो नहीं सकते, लेकिन अपने अंदर लाए बदलाव की वजह से गलती को फिर से ना दोहराने के लिए हम रोक सकते हैं। और जो गलती दोबारा नहीं करता है, भगवान भी इसको माफ़ कर देते हैं। और साथ ही में आप भी दूसरों की गलतियों को माफ़ करना सीखिएगा, भगवान आपसे बहुत खुश होंगे। करीबी लोगों का आप पर विश्वास ना होना आपको थोड़ी बहुत तकलीफ दे सकता है, ठेस पहुंच सकती है आपको, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं, आप अपने में मस्त रहिएगा। पारिवारिक समस्या में ज़्यादा उलझने की वजह से काम के प्रति लापरवाही भी हो सकती है। आज घर में नवीनीकरण यानी कि रिनोवेशन या बदलाव वगैरह आप कर सकते हैं, ऐसी प्लानिंग बना सकते हैं। इसके लिए वास्तु संबंधी नियमों का पालन करना आपके लिए बेटर रहेगा। परिवार में प्रॉपर्टी या फिर अन्य किसी मुद्दे को लेकर जो भी गलतफहमी चल रही थी, आज भी किसी की मध्यस्थता से सॉल्व हो सकती है। घर के वरिष्ठ और अनुभवी व्यक्तियों की सलाह आपके लिए भी फायदेमंद साबित होगी, लेकिन अजनबी लोगों से किसी भी तरह का व्यवहार या फिर सलाह लेने से परहेज ज़रूर कीजिएगा। किसी के साथ भी अभद्र भाषा का प्रयोग मत कीजिएगा, इससे जो है आपके संबंध काफ़ी हद तक खराब हो सकते हैं और अगर ज़्यादा सीरियस मैटर हो गया तो कोर्ट कचहरी का केस भी पड़ सकता है। इसलिए आज आपको जो है अपनी वाणी पर कंट्रोल करना होगा। बात करते हैं बिजनेस और करियर के बारे में, तो आज आज कहता है कि कार्यक्षेत्र में अभी कुछ बेहतर परिणाम मिलने की संभावना नज़र नहीं आ रही है। कोई बात नहीं, अभी कार्य संबंधी कुछ नीतियों में बदलाव लाने की ज़रूरत पड़ सकती है आपको। नौकरी पेशा व्यक्तियों का कोई इंपॉर्टेंट कार्य होने से कंपनी को फायदा होगा, जिसकी वजह से उन्हें जो है परितोषिक भी किया जा सकता है। साथ ही में आज सितारे कहते हैं कि मार्केटिंग से जो लोग जुड़े हुए हैं उनको जो है कुछ हद तक फ़ायदा मिल सकता है, लेकिन आपको जो है कॉन्टैक्ट्स बनाने की ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए। जितने ज़्यादा कॉन्टैक्ट्स होंगे उतनी ही मार्केटिंग आपकी अच्छी होगी और ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आपको मिल पाएंगे अपने बिजनेस में। आज कार्यक्षेत्र में आपका समय कम ही व्यतीत होगा, लेकिन फ़ोन के ज़रिए आपको इम्पोर्टेंट ऑर्डर्स भी मिलते रहेंगे, इसलिए सचेत रहिएगा। आज काफ़ी अच्छी चीज़ें हो सकती हैं आपके पास जो है। नौकरी पेशा व्यक्तियों को काम की अधिकता की वजह से ओवर टाइम भी कई लोगों को करना पड़ सकता है। आपको जो है अपने आप को ठीक रखना होगा सेहत के लिहाज से। अगर आप में आलस हुआ तो आप कोई भी काम नहीं कर पाएंगे, इसलिए आलस से दूर रहिएगा। इसी के साथ ही आज जो है आपकी योग्यता के अनुसार आपको काफ़ी नए नए अवसर मिल सकते हैं। स्पेशली जो फ्रेशर्स हैं उनके लिए जो जॉब्स काफ़ी हद तक आ सकते हैं। जो लोग अभी जॉब ढूंढ रहे थे, मिल नहीं रहे थे, उनके लिए समय जल्दी ही आ रहा है और आज से ही उसकी शुरुआत हो रही है। इसके साथ ही आज सितारे आपके बारे में कहते हैं कि आज आपको जो है अपने बिजनेस को विस्तार करने के लिए, बढ़ाने के लिए विदेशों में भी आपको अपने लिंक्स बनाकर रखने चाहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं आज की लव लाइफ के बारे में।
लव लाइफ आपके बारे में कहती है कि पति पत्नी के संबंध पॉजिटिव रहेंगे, बढ़िया रहेंगी, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आपको जो बस है अपने दोनों में लिमिट्स में रहना चाहिए। इसी के साथ ही आज पार्टनर होने के बावजूद भी आज आपको अकेलापन सता सकता है। साथ ही तो आपके साथ होगा, लेकिन आप अपने विचारों में डूबे रहेंगे। पता नहीं आज आपको ऐसा लगेगा जैसे कुछ खो गया हो। साथ में आज पार्टनर के ज़रिए आपके विश्वास जो है वो बहुत ही बढ़िया रहेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, दोनों में जो है आप सामंजस्य बरकरार रहेगा। बच्चों पर आज को आज के दिन जो है फोकस करना पड़ेगा। बच्चे जो है गलत संगति में पढ़ते हुए नजर आएंगे आपको, इसलिए उनकी हर छोटी छोटी बात को जो है आपको इग्नोर नहीं करना है, ध्यान रखना है। पारिवारिक माहौल बाकी ठीक ठाक है और आप अपने लिए कुछ समय स्पेंड करने के लिए पर्सनली टाइम ज़रूर निकालेगा, आपको सुकून मिल सकता है। बात करते हैं आज के हेल्थ के बारे में। तो हेल्थ आपकी कहती है कि हेल्थ तो बहुत ही बढ़िया बनी हुई है, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। पार्टनर के द्वारा जो है आपको बहुत ही हद तक फ़ायदा मिल सकता है, वो आपकी खूब देखभाल करेगा। आज आंखों में जो है कोई आपको कुछ समस्याएं हो सकती है, आई ड्रॉप्स वगैरह डालने से आपको बहुत ही जो है आराम मिल सकता है। बढ़ता हुआ काम आपको स्ट्रेस भी दिलवाएगा, इसलिए इसका असर जो है सेहत पर पड़ेगा और आपको जो है उचित जो है आपको आराम लेना चाहिए, जितना हो सके उतना रेस्ट करें। और हाँ, बदलते मौसम की वजह से ही अपना भी ध्यान रखिएगा, इसलिए सावधानी पहले से बरतनी शुरू कर दीजिएगा। आपको जो है बीमारी तंग नहीं करेगी, आप बीमार नहीं होंगे अगर आप जो है अपने आप को पहले ही सावधान करेंगे। तो चलिए अंत में बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय कहता है कि आज आपको जो है अपने मस्तक पर जो है जो चंदन का तिलक होता है वो आपको अपने मस्तक पर ज़रूर लगाना चाहिए। इससे जो है पॉजिटिव ऊर्जा बनी रहेगी, पॉजिटिव लोग मिलेंगे, नेगेटिव ऊर्जा और नेगेटिव लोग आपसे कोसों दूर रहेंगे, कोई भी दिक्कत का आपको सामना नहीं पड़ना पड़ेगा। तो आप तिलक ज़रूर लगाइएगा। तो दोस्तों अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।